चलिए शुरू करते हैं। आज हम चैप्टर करने वाले हैं मनी एंड क्रेडिट। इकोनॉमिक का चैप्टर है मनी एंड क्रेडिट। तो इसमें हम पढ़ेंगे दो, क्या क्या पढ़ना है हमें, मनी और क्रेडिट। पैसा क्या है? मनी का मतलब होता है पैसा, पैसा भी नहीं, मनी का मतलब होता है धन, ठीक है। और क्रेडिट का मतलब होता है आपका जमा, ठीक। तो हम पढ़ेंगे किस प्रकार से मनी और क्रेडिट काम करते हैं इकोनॉमी में, क्या इनका महत्व है इकोनॉमिक्स में, किस प्रकार से इनको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो बात कर लें हम मनी की, जो आपके चैप्टर के नाम में ही है, मनी क्या है। तो money it is a medium of exchange. ये क्या है? मनी एक माध्यम है चीज़ों को अदला बदली करने का। कहाँ से आया? जब यानी कि मनी नहीं था उससे पहले क्या था वो हम देखेंगे, पहले किस प्रकार मनी के फॉर्म क्या क्या हैं वो सब हम कुछ देखेंगे, ठीक है। तो अब जब मनी नहीं था तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज के लिए हम लोग चीज़ों की अदला बदली करते थे, चीज़ों की अदला बदली करते थे, यानी कि एक व्यक्ति, एक व्यक्ति जिसके पास जूते नहीं हैं तो वो क्या करता था, मान लो इसके पास गेहूं है, गेहूं लिए है, और दूसरे व्यक्ति के पास क्या है, जूते पहने हुए हैं और उसके पास जूते हैं, शूज़ हैं। तो देखो भाई, इसके पास जूते हैं, इसके पास ऑलरेडी जूते हैं, तो इसको जूते चाहिए, इसको नहीं चाहिए, इसको चाहिए अनाज, इसको क्या चाहिए, अनाज। तो ये क्या करेगा, ये व्यक्ति इसको जूते दे देगा और ये बदले में इसको अनाज दे देगा, यानी कि एक्सचेंज हो जाएगा। क्या होता है यहाँ पर, क्या हुआ, यहाँ पर हुआ एक्सचेंज ऑफ गुड्स। क्या हुआ, एक्सचेंज ऑफ गुड्स, ठीक है। मान लो मुझे कपड़ों की ज़रूरत है और मेरा एक खेत है, बहुत सारे खेत हैं, गेहूं मैं उगा लेता हूँ। एक सामने वाला व्यक्ति है, वो कपड़े बुनकर है, वो कपड़े बुनता है, ठीक है, और उसके पास खेत नहीं है, तो उस व्यक्ति को चाहिए गेहूँ, मुझे चाहिए कपड़े। तो मैं क्या करूँगा, मैं गेहूँ, ठीक है, उस, मैं उसको गेहूँ दे दूँगा और बदले में उससे क्या ले लूँगा। तो एक्सचेंज ऑफ गुड्स हुआ। तो एक्सचेंज ऑफ गुड्स क्या कहलाता है, एक्सचेंज ऑफ गुड्स कहलाता है बार्टर सिस्टम। क्या कहलाता है, बार्टर सिस्टम। तो जब मनी नहीं थी तो क्या चलता था, बार्टर सिस्टम चलता था। तो क्या है barter system, it is Exchange of goods. तो बार्टर सिस्टम क्या है? एक्सचेंज ऑफ, इतनी बात क्लियर से समझ में आ गई। बार्टर सिस्टम है एक्सचेंज ऑफ गुड्स। अब सुनो बात, समस्या कहाँ आती थी? सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। समस्या इधर आई कि मान लो इसको हमेशा तो जूते की जरूरत पड़ेगी नहीं, जूता एक बार आपने ले लिया काफी समय तक चलेगा, अच्छा निकल गया तो दो, दो तीन साल चलेगा, लेकिन इसको गेहूँ की जरूरत तो बार बार पड़ने वाली है। तो जब गेहूँ की इसको बार बार जरूरत पड़ने वाली है, यानी कि अब इसको जरूरत नहीं है, इसको जरूरत है, यानी कि दोनों को जरूरत होना चाहिए। यानी कि क्या होना चाहिए? इन बार्टर सिस्टम कंडीशन क्या है? कंडीशन है बार्टर सिस्टम की, in barter system both the persons, दोनों व्यक्ति क्या होना चाहिए? Have needs. अब किस चीज की? एक दूसरे के सामानों की, वन एनदर्स गुड्स, है ना। यानी कि दोनों एग्री होने चाहिए एक्सचेंज करने के लिए। Both must be agreed to exchange the things, यानी कि दोनों एग्री होने चाहिए, दोनों सहमत होने चाहिए कि हाँ भाई हमें भी जरूरत है, हम आपको दे रहे हैं, आपको भी जरूरत है, आप ले लो। तो ये हमेशा हर जगह हर समय पे ये समस्या, ये चीज़ उत्पन्न हो नहीं पाती थी। आपको किताबें चाहिए, सामने वाले को नहीं चाहिए जो आपके पास एक्स्ट्रा है। तो फिर इस समस्या से निपटने के लिए क्या किया, तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं, इस घटना को, इस स्थिति को कहते हैं डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। देखिए कोइंसिडेंस क्या होता है आपको पता है, बोले कोइंसिडेंस हो गया, अकस्मात, अचानक, यानी कि दोनों को जरूरत हो, एक जो तुम्हें चाहिए वो सामने वाले के पास हो, ठीक है, और जो उसे चाहिए वो तुम्हारे पास हो, ऐसा हमेशा तो नहीं होने वाला। तो इसको बोलते हैं डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। तो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स एक इसका क्या है, कंडीशन है बार्टर सिस्टम का। बार्टर सिस्टम तभी संभव हो सकता था, barter system can be possible only when there is double coincidence of wants. इतनी बात समझ में आ गई, क्लियर? चलिए अब आगे देखते हैं। अब बात आती है, तो मनी को हमने जान लिया, तो फिर इस बार्टर सिस्टम से बचने के लिए एक ऐसा चीज ढूंढी गई जो सबको ही लेगा, है ना। एक ऐसा मीडियम ढूंढा गया, ऐसा माध्यम ढूंढा गया, ऐसी चीज ढूंढी गई जो सबको ही लेगा और उसके बदले में सबको ही सब चीज देगा, उसको कहा गया मनी। ठीक है, तो मनी क्या है? Money is a medium of exchange और इसका प्रयोग किया जाता है, it is used To sell and buy the goods. Sell और बाई का मतलब क्या है कि मनी के बदले, मनी के बदले आप सामान दे दो, और बाई का मतलब क्या है, सामान के बदले आप मनी दे दो, ठीक है। तो मनी को सिर्फ रुपए पैसे से कंसीडर मत करिएगा। मनी का मतलब ये नहीं है कि आपके पास, अ, रुपए है, हंड्रेड रुपीज़ का नोट, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का नोट, नहीं। मनी हर वो चीज़ है, money is everything, money is everything. बहुत सिंपल सी भाषा में अगर हम समझाने का प्रयास करें तो ये होगा, मनी is everything, money हर वो चीज़ है which is, which is authorised, authorised by the government. अब गवर्नमेंट का मतलब उस समय अगर राजा महाराजा होते थे तो वो गवर्नमेंट में थे, है ना। गवर्नमेंट तो कोई भी मोनार्की हो सकती है, अरिस्टोक्रेसी हो सकती है, थियोक्रेसी हो सकती है, हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है, कुछ भी हो सकती है। तो अब कोई गवर्नमेंट किसी चीज को ऑथोराइज्ड कर दे, ठीक है, तो money is everything which is authorised by the government as a medium of exchange. तो सिर्फ रुपए की बात नहीं हो रही, कल के दिन गवर्नमेंट कह दे कि आप एक पर्टिकुलर एक संगमरमर का टुकड़ा लाइए, इतने ग्राम का टुकड़ा, इतने इस अमाउंट या ये उसका एक पर्टिकुलर वैल्यू बता दे, इतने पैसे के बराबर होगा, तो वो मनी हो जाएगी, है ना। जैसे कि पहले की सरकारें क्या चलाती थी, कौड़ी। सबसे पहले क्या चला था, कौड़ी। कौड़ी क्या समझ में मिल जाती थी, कौड़ी वही तो होती थी, कौड़ी टका। आज की डेट में देख लो, आज की डेट में क्या है, आज की डेट में आप गवर्नमेंट बैंक में भी अगर आप पैसा जमा करते हो, चल क्या रहा है, नंबर फोन पे आपने कर दिया, आपके हाथ में कुछ आया, नंबर यहाँ से वहाँ पहुँच गए, उनके में दिखने लगा 500 हमारे में क्रेडिट हो गए, नंबर कहीं और पहुँचे, नंबर का खेल चल रहा है। और देख लो, अगर आप और देखें तो आज की डेट में चल रही है बिटकॉइन। बिटकॉइन, अब बिटकॉइन की बात करें तो गवर्नमेंट ने ऑथोराइज्ड नहीं की, गवर्नमेंट ने ऑथोराइज नहीं की।
और सर तो
मान लो अगर गवर्नमेंट इसको ऑथोराइज कर दे तो बस इसका कोई फिजिकल फॉर्मेट तो है नहीं, हार्ड कॉपी, हार्ड चीज तो है नहीं, केवल सॉफ्ट में चल रहा है, नंबर्स चल रहे हैं। और आने वाले भविष्य में ऐसा ही होगा, there will be no currency, कोई भी नोट या कॉइन नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ नंबर्स में पेमेंट होगा। आप बतासे पीते हो, हाँ भाई स्कैन किया, क्या दिया, मेरी सैलरी अकाउंट में आई,
तो उससे ब्लैक मनी बंद हो जाएगा।
मेरी सैलरी अकाउंट में आई, अकाउंट में आई, मुझे नहीं पता, मुझे कोई कैश मिला, मुझे कोई करेंसी मिली, मुझे कोई नोट मिला, कॉइन मिला, नहीं। मैं सब्जी वाले के यहाँ गया, मैंने उसका स्कैन किया, नंबर ट्रांसफर हो गए, नंबर ट्रांसफर हो गए। तो ये नंबर, अब ये नंबर हम वीडियो गेम में भी ट्रांसफर कर सकते हैं, कोई भी गेम हो, लेकिन उसको गवर्नमेंट ने ऑथोराइज्ड तो जो चीज गवर्नमेंट कहते हैं कि हाँ भाई हम ऑथोराइज करते हैं, इसको सब कोई मानेगा और इसके बदले में सब कोई सामान देगा, वही मनी होता है। इतनी बात क्लियर समझ में आ गई? यानी कि money is everything which is authorised by the government as a medium of exchange. ठीक है, तो बस जब गवर्नमेंट इसको ऑथोराइज कर देती है तो ये बन जाता है, it becomes a legal tender. क्या बन जाता है? लीगल टेंडर बन जाता है, और which is acceptable by all. ठीक है, नोट है, नोट है, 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 हाँ लाओ दिखाओ।
नहीं है, यहाँ नहीं है। मेरे पास है।
ऑनलाइन नंबर छुपा के
देखिए इस नोट पे लिखा हुआ है,
ये मेरे पास खराब कर दो।
Organized by government.
अब इस नोट पर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है मैं पढ़ के बताता हूं। मैं धारक को, मैं धारक को बीस रुपए अदा करने का वचन देता हूं। अब ये वचन कौन दे रहा है? शशिकांत दास गवर्नर। कौन दे रहा है? शशिकांत दास गवर्नर, यानी कि गवर्नमेंट। अब यहां पर गवर्नर कौन होता है? गवर्नमेंट, गवर्नर होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेड। किसका होता है? Reserve bank. तो कौन भैया गारंटी दे रहा है कि भाई ये बीस रुपए में चलेगा? बीस रुपए का मतलब है इस कागज के बदले, इस कागज के बदले, ये जो कागज है, कागज ही तो है, इस कागज के बदले, ये कागज ही तो है। अगर मान लो जैसे पाँच सौ हजार के लीगल टेंडर नहीं बचे, गवर्नमेंट ने मना कर दिया हम नहीं लेंगे, उसी दिन से वो कागज हो गए। इसी कागज के लिए तो परेशान है, इसी कागज के लिए हम मुंह फाड़ रहे हैं, इसी कागज के लिए सब कुछ चल रहा है, तो ये कागज एक्चुअल यानी कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है, इसकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है। पाँच सौ हजार का नोट पड़ाओ उठाओगे खुद की पुराना, यानी कि इसकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन इसकी सब कुछ, इसकी पूरी वैल्यू है।
नहीं।
इसी के पीछे तो परेशान है, क्योंकि जब तक गवर्नमेंट इसको ऑथोराइज किए हुए है तब तक ये सब कुछ है।
इसकी अपनी वैल्यू जैसी वैसी।
जिस दिन गवर्नमेंट कह दे कि ये नहीं चलेगा, उस दिन ये कुछ नहीं है। तो लेकिन आज ये मॉडर्न करेंसी है, क्या ये?
नॉर्मल करेंसी।
तो मॉडर्न करेंसी जो होती है वैल्यू है, क्योंकि गवर्नमेंट ने इसको गारंटीड किया है। पुरानी जो करेंसी थी वो गोल्ड थे। आज आप दीपावली में जाते हो, एक हजार रुपए में क्या लाते हो? पुराना कॉइन लाते हो, चांदी का, सिल्वर का लाते हो ना। वो चांदी का कॉइन पुराने जमाने में एक रुपए था, जो आज एक रुपए, आप उसको आज एक हजार का खरीद रहे हो, यानी कि उसकी खुद की वैल्यू है एक हजार रुपए की, खुद की। इसकी खुद की वैल्यू कितनी होगी? कागज अगर खरीदने जाओ, एक कॉपी आ जाती, रजिस्टर आ जाता, सौ रुपये, खूब कागज ही कागज होता है, छापे रहो गांधी, लेकिन वो चलेगा नहीं क्योंकि गवर्नमेंट ने खुद अपना कागज़ दिया हुआ है, खुद की कोई वैल्यू नहीं। तो उसकी वैल्यू है क्योंकि वो मेटल था, गोल्ड के कॉइन थे, सिल्वर के कॉइन थे, वो उनकी खुद की भी वैल्यू थी, उसको आप गला के क्या बना लो, ज्वेलरी बना लो। तो मॉडर्न करेंसी की खुद की कोई वैल्यू नहीं है। करेंसी की बात बाद में करेंगे जब करेंसी आएगी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, इतना आगे हो गया, लिखो।
नहीं सर ये
तो जो मनी है फाइनली क्या हुआ, मनी एक्ट्स, मनी जो है, money acts as an intermediate किसका, ऑफ एक्सचेंज, है ना। इंटरमीडिएट रहता है एक्सचेंज के लिए। मनी दो, कुछ भी ले लो, कुछ भी एक्सचेंज कर लो। तो with the help of money we can buy, with the help of money we can buy services and goods. आप स्कूल जाते हो, स्कूल गए, स्कूल में पैसा दे फीस भरते हो, है ना, जो हजारों रुपए भर रहे हो, कि क्या लेके आ रहे हो वहाँ से, टीच सर्विस, क्या ले रहे हो, सर्विस। हॉस्पिटल गए, क्या मिला, सर्विस। यानी कि जहाँ पर कुछ हार्ड चीज नहीं मिलती, जहाँ पे कोई हार्डवेयर नहीं मिलता जिसको टच कर सको, तो यानी कि आपने क्या खरीदा है, पैसे देके सर्विस खरीदी है। मूवी देखने गए, आपने दो सौ रुपए का टिकट लिया, अंदर गए, पिक्चर देखी, वाह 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 मजा आ गया, लेके क्या आए, नथिंग, जैसे गए थे वैसे ही बाहर, क्या लिया, सर्विस। ठीक है, तो सर्विसेज ज्यादा महँगी हैं, सामान से ज्यादा महँगा सर्विसेज हैं। आप हॉस्पिटल चले जाइए, घर मकान बिक जाता है। आप कोर्ट चले जाइए, कोर्ट वकील के चक्कर में फंस जाइए, फिर से घर मकान बिक जाता है।
आप सर तो नशा कीजिए तो
तो सर्विसेज ज्यादा महँगी हैं, गोल्ड उतना, सामान उतना महँगा नहीं है। ठीक है, सामान को बार बार भी, कुछ सामान है जो बार बार खरीदने पड़ते हैं, लेकिन हर सामान बार बार नहीं खरीदना पड़ता, सर्विसेज बार बार खरीदनी पड़ती हैं। सर्विसेज जब तक आप जिंदा हो तब तक आप सर्विसेज में पे करते रहेंगे। ठीक है, तो मनी की मदद से आप क्या खरीद सकते हो, सर्विसेज खरीद सकते हो और गुड्स खरीद सकते हो। Is that okay? चलिए अब बंद करो। अब बात कर लेते हैं मनी को किस फॉर्म में यूज करते हैं, है ना। मनी हमने देख लिया, मनी क्या है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। मनी क्यों जरूरत पड़ी, barter system, double coincidence of wants की प्रॉब्लम आती थी, इसलिए एक ऐसा माध्यम लाए जिसके माध्यम सब कोई एक्सेप्ट करे। क्यों एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कहती है वहाँ की। अब वो बात आगे भी है। अब बात कर लेते हैं फॉर्म्स ऑफ मनी की। मनी को किस रूप में, किस स्वरूप में हम प्रयोग में लाते हैं। ठीक है, तो पुरानी बात भी हमने बता दी कि कौड़ी चलती थी, फिर मेटल के सिक्के आए, मेटल में गोल्ड आया, सिल्वर आए। आज की हम बात करें तो मॉडर्न फॉर्म कह दें, मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी, Modern form of money तो मेनली अब तो तीन चार चल रहे हैं, लेकिन अभी आप CBSE में जो आपकी बुक में है वो दो हैं। एक तो है करेंसी और एक है डिपॉजिट्स, बैंक डिपॉजिट जिसको बोलते हैं, ठीक है। अब बैंक डिपॉजिट आपको कई माध्यम से आपको इसको अपना डिपॉजिट यूज करने का सुविधा देती है। उनमें से एक सुविधा है आपकी चेक की, एक सुविधा है जिसको हम प्लास्टिक मनी के नाम से जानते हैं। अब ये भी, इसका भी चलन कम हो गया, अब चलती है डिजिटल मनी। देखिए ये जो हम आपको पढ़ा रहे हैं ये थोड़ा सा सिलेबस से हम थोड़ा हट गए, क्योंकि होना तो चाहिए, लेकिन अभी चूंकि आपकी बुक में नहीं आया, लेकिन ये बात तो सही है। बैंक में आप पैसा जमा करते हो, बैंक में आप जो पैसा जमा करते हो तो बैंक कहता है कि आपका पैसा मेरे पास है, अब मैं आपको कुछ दे रहा हूं, आप उसको मेरे कहने अनुसार आप यूज कर सकते हैं, हर जगह एक्सेप्टेबल होगा क्योंकि हम गारंटी ले रहे हैं इस बात की। बैंक की गारंटी कौन लेता है? सरकार। चेक बुक इश्यू करती है वो, उस चेक बुक में वो चेक आपका कहीं भी एक्सेप्टेबल होता है as a money. Plastic money, plastic money का मतलब क्रेडिट कार्ड, आपको क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड देते हैं, आप जाते हैं और अपना पेमेंट कर लेते हैं। और आजकल जो चलन में है that is digital money. Digital money जैसे कि आपने देखा फोन पे,
गूगल पे
गूगल पे,
पे
फलाना पे, ढिमका पे, दुनिया पे और ये पे, ठीक है, पेटीएम है, कई सारे हैं। तो डिजिटल मनी कुछ नहीं, गए अमेजॉन पे, कितने सारे प्लेटफॉर्म आ रहे हैं, कितने सारे प्लेटफॉर्म आ रहे हैं इनकी, तो मतलब आगे वाला जो दुनिया है वो जान गए। अगला जो फ्यूचर है वो इसका है, डिजिटल करेंसी का।
डिजिटल
मतलब अब डिजिटल मोड में ही पैसा चलता है, कैश लेके कोई नहीं चलता है। इसको चुराने का खतरा, चोरी होने का खतरा, डाका डालने का खतरा, इसमें कोई खतरा नहीं, जाएगा तो सिर्फ आपका मोबाइल। लेकिन अब चूंकि चोर भी स्मार्ट हो गए, अब तो ऐसी चोरी होती है कि इसमें तो लिमिट थी, जितना आपकी जेब में होगा उतना जाएगा, इसमें तो सभी चला जाता है।
जितना खाते हैं उतना।
तो जितना ज्यादा डिजिटल, जितना ज्यादा मॉडर्नाइज हो रहा है, उतने ज्यादा चोर भी मॉडर्नाइज हो रहे हैं, उतना ज्यादा आपको सतर्क होने की आवश्यकता है। तो ये तो बात हो गई अलग, अब हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। तो क्या है, करेंसी है और बैंक डिपॉजिट है। करेंसी क्या होती है? करेंसी में चलते हैं आपके नोट, यानी कि पेपर नोट्स होते हैं जो कि पेपर के होते हैं, और क्या चलते हैं, कॉइन्स, ठीक है। जैसे इंडिया में हम क्या यूज करते हैं, रुपी।
रुपया होता है और पैसा, कि पैसा बोलता है, सुना है ना। अगर यूएस की बात करें तो डॉलर और सेंट है ना, तो डॉलर का साइन भी है, रुपी का भी साइन है, है ना, है ना। ना बाप बड़ा ना भैया, the whole thing is that कि भैया ये जाने कहाँ गया।
सबसे बड़ा। सबसे बड़ा।
Is that okay? इसी रुपए का खेल है भाई, सब कुछ यही खेल है। अब खेला है लंबा, अब हम आगे चलेंगे। ठीक है, तो मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी हमने देख लिया। तो modern of form of money is paper notes and coins. ठीक है, इनकी खुद की कोई वैल्यू नहीं होती, it has no value of its own. इनकी खुद की कोई वैल्यू नहीं होती। खुद की वैल्यू का मतलब ऐसा है, खुद की वैल्यू का मतलब समझ लो, अगर आपके पास सपोज करिए कि गोल्ड कॉइन है जो पहले चलता था, अब देखो इसकी खुद की वैल्यू हम बताते हैं। इस गोल्ड कॉइन को लेकर आप निकल जाते हैं कहीं दूर, आप मान लो कनाडा चले गए, तो ये गोल्ड वहाँ ले लिया जाएगा, इसके बदले सामान मिलेगा। अगर आप यूएस चले गए तो क्या इस गोल्ड कॉइन के बदले सामान मिलेगा? मिलेगा ना। नेपाल चले गए, यानी कि इसकी वैल्यू हर जगह है, कॉइन की नहीं है, उस जो कॉइन जिस चीज से बना है उसकी वैल्यू है। इसको लेके अगर आप पेपर का नोट लिया और आप चले जाते हैं कनाडा, क्या कोई लेगा?
नहीं।
क्या कोई लेगा बताइए आप?
करेंसी एक्सचेंज करवा लेंगे।
जैसे मेरे पास, वेयर is, pause करना, पॉज करना,
करेंसी एक्सचेंज करवा लेंगे। एयरपोर्ट वाले हमें जाना है हमें बाजार जाना है।
हाँ अच्छा, तो देखो भाई, तो यानी कि जो मॉडर्न फॉर्म है मनी के, उनका कोई खुद की कोई वैल्यू नहीं है, है ना। तो अब वैल्यू नहीं है तो फिर कैसे एक्सेप्टेबल है? तो बिना वैल्यू के एक्सेप्टेबल इसलिए है क्योंकि कंट्री, कोई भी कंट्री हो, जहाँ पर भी जो भी मनी उनकी हो, कंट्री की जो सरकार होती है, गवर्नमेंट, वो ऑथोराइज करती है, ऑथोराइज्ड the money या करेंसी, ठीक है, as using the form of Exchange, ठीक है। कौन इशू करता है? आरबीआई। भारत में reserve bank
Reserve Bank of India.
Of India issue करती है, issue the currency behalf of
क्या क्या
Indian government. तो कौन reserve bank of India issue करती है? देखो एक नंबर का क्वेश्चन आता है, कौन इशू करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके बाद भारत का लॉ, लॉ उसको लीगलाइज करता है, law legalise the use of currency, ठीक है। कोई भी no individual, no individual can refuse to accept it, कोई भी इसको एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकता। अगर वो ऐसा करता है तो इंडियन लॉ के तहत उसको सजा का प्रावधान भी होता है। So these are the terms about money. अब बात आती है मनी का दूसरा फॉर्म डिपॉजिट्स, जिसको हम दूसरे वीडियो में करेंगे, ठीक है। Thank you.